इनकम ओम इस अकाउंट से सवाल पूछा गया है कि आप जो चमत्कार के लिए चैलेंज देते हो वो बहुत अव्यावहारिक है। जो बाबा लोग लोगों को ठगते हैं वो क्यों आपके पास आएंगे और चैलेंज स्वीकारेंगे? आपने ही उनके पास जाना चाहिए, उनको एक्सपोज करना चाहिए, उनको चैलेंज देना चाहिए। आपने बात तो कह दी। मैं 38 सालों से इस क्षेत्र में काम कर रहा हूं। 1982 में मैंने इसकी शुरुआत की थी। मेरे काम की शुरुआत मैंने नागपुर से की थी। नागपुर का जो विदर्भ का हिस्सा है 11 जिलों का, उसमें कम से कम 200 चमत्कार करने वाले बाबा थे। और मैं चमत्कार इस दुनिया में नहीं होते हैं इतने बोल्डली, ठाम तरीके से लोगों के सामने कह रहा हूं। तो मुझे शुरुआत में मेरी इच्छा हो ना हो ये चैलेंजेस स्वीकारने ही पड़े। जो लोग आगे आए उनको हम एक्सपोज करते गए। प्रक्रिया कैसी थी कि बाबा लोग खुद होकर कभी आगे नहीं आते थे, क्योंकि बाबा लोगों को शायद थोड़ा बहुत डर था शुरुआत में कि कहीं इस व्यक्ति को सच्चाई ना मालूम हो। लेकिन भक्तों को पूरा विश्वास रहता था कि मेरा बाबा तो 100% सही है, उसमें ऐसे चमत्कार करने की क्षमता है। तो वो इतने बड़े पैमाने पर मेरे सामने खड़े हो जाते थे कि वो बाबा को झक मार के आगे आना पड़ता था और फिर वो कोई बात प्रूव नहीं कर पाता था। इसके कारण मैं दिन रात वही काम करता था, फुल टाइम काम करता था, सभी नौकरियां छोड़ दी थी। दिन में 2 से 3 व्याख्यान, वो भी महीने में 26 दिन, पूरे महाराष्ट्र में और 4-5 प्रांतों में कर रहा हूं। रोज आह्वान दे रहा हूं, हजारों की तादाद में लोग आ रहे हैं। तो पहले 5-7 सालों में काफी बाबा लोगों को अपने भक्तों के दबाव के कारण आगे आना पड़ा और सबके पराभव होते गए, कोई जीत नहीं पाया। अब हमारी क्रेडिबिलिटी पूरी तरह से एस्टेब्लिश हो चुकी। बाबाओं के ध्यान में आया कि इस आदमी एक्सपर्ट है, हमारी सभी बदमाशियां पकड़ लेते हैं और इनकी जो शर्तें हैं उसके साथ में तो बदमाशियां कर ही नहीं सकते।
शुरुआत में ये स, मेरा विचार लोगों तक पहुंचे, मेरे विचारों के साथ में लोगों की विश्वसनीयता निर्माण हो, इसलिए एक्सपोजर्स उसका एक अभिन्न अंग बना था और हम बड़े पैमाने पर एक्सपोजर्स करते गए। जब मैंने हजारों बाबा मांत्रिक देवियों का एक्सपोजर किया, मेरे संगठन ने उससे भी ज्यादा बड़े पैमाने पर ये एक्सपोजर्स किए, तब धीरे-धीरे हमारे ध्यान में बात आई कि एक्सपोज करना ही हमारा काम है क्या, हम क्या पुलिस तंत्र है क्या, और कितना हमेशा फाइट करते रहे, जान जोखिम में, जान जोखिम में डालते रहे, और किस लिए? जो बाबा बड़े थे, जिनके बारे में मैं लोगों के सामने प्रूव कर चुका ये सही मायने में ठगते हैं और खास कर स्त्रियों का भोग लेते हैं, वे बाबा सही मायने में बढ़ नहीं पाए, वो बड़े बाबा नहीं बन पाए। लेकिन जो बाबा बाहर के प्रांत से आते थे, जैसे हमने सुंदरदास को एक्सपोज किया, अब सुंदरदास के इतने आश्रम है, हर जगह जाकर उसके साथ में एक्सपोज करते जाए तो क्या एक्सपोज करे? एक बार एक बाबा को एक्सपोज किया जा सकता है, बार बार नहीं किया जा सकता है। सेम बात हुई पायलट बाबा की, शकुंतला देवी की। धीरे धीरे दस साल तक काम करते समय हमारे ध्यान में आया कि बाबाओं को खत्म करना ये संभव नहीं है। पहले भी मेरे मन में ये भ्रम नहीं था कि हम किसी बाबा को एक्सपोज करने के बाद में वो खत्म हो जाएगा, क्योंकि बाबा क्यों जिंदा रहते हैं? लोग उन पर विश्वास रखते हैं इसलिए जिंदा रहते हैं। हम बाबाओं को क्यों एक्सपोज करते आए? बाबाओं को खत्म करने के लिए नहीं। मैंने तो मेरे पूरे जीवन में एक भी बाबा मांत्रिक देवी को कभी मार भी पड़ने नहीं दी। उनको खत्म करना ये कभी उद्देश्य था ही नहीं। जिन लोगों को हमको समझाना है उन लोगों को एक क्रेडिबिलिटी उनकी फॉर्म हो, हम जो कह रहे हैं उस बात पर विश्वास निर्माण हो, इसलिए अगर कोई बाबा सामने से आता है तो उसको हमने एक्सपोज करना ही चाहिए। मैंने खुद शुरुआत के दिनों में लोग आग्रह करते हैं इसलिए जाकर बाबाओं को एक्सपोज किया है।
जैसे मैं इंदौर में गया, इंदौर के मेरे पाँच छः व्याख्यान होने के बाद में काफ़ी लड़के लड़कियां प्रभावित हुए और मुझे पीछे लग गए कि नैनोद का बाबा है, इतना बड़ा चमत्कारी बाबा है, सब चमत्कार उसके माने जाते हैं। शंकरराव चव्हाण से लेकर बड़े बड़े मंत्री लोग उनके चरणों पर माथा टेकने के लिए आते हैं। उसको एक्सपोज करे। तब मैंने कहा था कि मेरा क्या ठेका है क्या बाबा को एक्सपोज करना? हाँ, आप एक्सपोज करना चाहते हो, आप एक्सपर्ट नहीं हो तो मैं आपको मदद करने के लिए आ सकता हूं। इस ढंग से कई जगह पर कार्यकर्ता खड़े करने के लिए मैंने खुद जाकर कुछ बाबाओं को एक्सपोज किया, लेकिन ये सही तरीका नहीं है, ये मेरे ध्यान में पहले से था। इसमें बहुत रिस्क थी, कई लोगों की जानें जा सकती थी, गई नहीं मेरे अनुभव के कारण, मेरी निर्भयता के कारण, मेरी समय सूचकता के कारण, लेकिन हर प्रसंग में कई लोगों की जानें इसमें जा सकती थी। धीरे धीरे मैंने अपने संगठन में, जब संगठन बहुत बड़ा हुआ, बड़े पैमाने पर कार्यकर्ता उसके साथ जुड़ते गए, तो मैंने ये नियम बनाया कि खुद होकर किसी बाबा को जाकर एक्सपोज नहीं। आप चैलेंज दो, इस ढंग से चैलेंज दो कि उस बाबा को आइदर आपका आह्वान स्वीकारना पड़े या फिर छोड़कर भागना पड़े, लेकिन खुद जाकर वहां पर उसको एक्सपोज करने के लिए प्रयास मत करो। और ये हमारे संगठन का एक हमारा तंत्र बना। इसीलिए इतने सालों तक हमने हजारों बाबा एक्सपोज करने के बाद भी कभी मेरे संगठन के किसी कार्यकर्ता ने मार नहीं खाया है। केवल पब्लिसिटी के लिए हम किसी बाबा को एक्सपोज नहीं करते। भक्तों का दबाव ही ऐसा बने कि वो बाबा खुद आकर आह्वान स्वीकारे तो उसको एक्सपोज करने में मजा आए। वो आह्वान नहीं स्वीकारता है, अपनी जगह पर बैठा है तो उसको जाकर एक्सपोज करना, उसके भक्त अंधभक्त होते हैं, वो कुछ नहीं जानते हैं। मैं खुद एक जमाने में बाबा का अंधभक्त था। वो मेरी मानसिकता क्या थी मैं बहुत अच्छे ढंग से जानता हूं। लोग बाबा को ईश्वर मानते हैं। मेरी खुद की मानसिकता थी कि मेरे ईश्वर के बारे में, यानी मेरे बाबा के बारे में अगर कोई बोलूगा, खिलाफ बोलेगा तो उसकी मैं जान ले लूंगा। ये मानसिकता मैं बहुत अच्छे ढंग से जानता हूं और इसलिए आज तक मैं जीतते आया हूं, क्योंकि उसी मानसिकता को मैं ठीक ढंग से हैंडल करता हूं। लेकिन ये सबके बस की बात नहीं है।
इसलिए हमने कुछ नियम बनाए कि हम बाबाओं को ओपन चैलेंजेस देंगे, जाहिर चैलेंजेस देंगे, जो स्वीकारेंगे उनको एक्सपोज करेंगे, लेकिन जो अपने स्थान पर बैठकर चमत्कार करते हैं वहां जाकर तमाशा करने से कुछ प्राप्त नहीं होता है। वो मैंने किया है अपने जीवन की शुरुआत में, पहले दस सालों में मैंने किया है, लेकिन ये सभी कार्यकर्ताओं ने नहीं करना चाहिए। उसमें बहुत जान की जोखिम होती है और उससे भी कुछ हल नहीं होता है। वो बाबा पूरी तरह से खत्म नहीं होता है और हमारा काम बाबाओं को खत्म करना नहीं है। हमारा काम है लोगों को अवेयर करना, लोग शिक्षा करना, लोगों का प्रबोधन करना, लोगों को बाबा के शोषण से बचाना। और इसी प्रयास में महाराष्ट्र में एक सुंदर कानून बना है, jadutona विरोधी कानून। वो कानून अमल में लाने के लिए जो करना है वो हम करते रहते हैं। अब बीच में ऐसी सरकार आई थी जो मेरे मित्र थे, मुख्यमंत्री, अर्थमंत्री, इसके बावजूद वो काम नहीं करना चाहते थे, हम कुछ कर नहीं पाए महाराष्ट्र में पांच साल तक। अब नई सरकार कैसी आती है उस पर काफी डिपेंड है। तो ये कानून के जरिए, कानून का सहारा लेकर ये लोगों का अवेयरनेस बढ़ाने के लिए उसका भी उपयोग है। पहले जो हमारे हाथ में कुछ नहीं था, अब है। इन सब का एक संतुलित विचार करना होता है। मैं बहुत ही रैशनल व्यक्ति हूं, हमेशा मेरे दिमाग में होता है कि मैं ये काम क्यों कर रहा हूं, उसके पीछे का उद्देश्य क्या है। अगर मेरे काम करने का उद्देश्य लोगों का प्रबोधन करना है, बाबा को एक्सपोज करना, केवल प्रूव करना है, इसके अलावा उसको ज्यादा महत्व नहीं है, तो मैं उस बात को बहुत अच्छे ढंग से समझता हूं और उसी ढंग से आगे चलता हूं। ये यूट्यूब पर चैलेंजेस है, ओपन चैलेंजेस है। उस बाबा को अगर बार-बार ये चैलेंजेस पहुंचाते हैं लोग कन्विंस होने के बाद में, तो आइदर उसने ये चैलेंज स्वीकारना चाहिए, नहीं स्वीकारता है तो वो ठगी करता है, ये लोगों के सामने आते रहता है। और मैंने इतने बाबा जो एक्सपोज किए, उसको पूरी तरह से एक्सपोज करने के बाद भी कुछ भक्त उसको छोड़ते नहीं है, ये मुझे मालूम है। ये गए गुजरे अंधभक्त बहुत होते हैं।
आसाराम बापू के बारे में देखिए, राम रहीम के बारे में देखिए, इतनी ही सब बातें बाहर आ चुकी है, फिर भी कुछ लोगों ने उनको नहीं छोड़ा है। कुछ नहीं, बड़े तबके ने उनको नहीं छोड़ा है। फिर मैं इस बारे में भी बहुत स्पष्ट होता हूँ, बहुत रैशनल हूँ, तो मेरा काम है लोगों को समझाना, लोगों को इस शोषण से बचाना। लेकिन किसको बचाना? जिसको अवेयरनेस नहीं, इसलिए वो जो मरना चाहता है या फिर शोषण में दबा हुआ है, मर रहा है, उसको हमने बचाना चाहिए। हमारा काम है हाथ देना और बाहर आने के लिए उसकी मदद करना। लेकिन जो कहेगा कि नहीं नहीं मैं यहीं ठीक हूं, बिल्कुल मुझे बाहर नहीं आना है, उसको हम खींचकर बाहर नहीं ला सकते हैं। हमेशा याद रखना, ये कोई भी सामाजिक क्षेत्र की मर्यादा है। कोई भी सामाजिक जो कार्यकर्ता होता है, जो सामाजिक परिवर्तन करना चाहता है, उसने हमेशा ये, ये मर्यादा याद रखनी है कि हम उसी की मदद कर सकते हैं जिसको सहारा देने के बाद जो बाहर आने के लिए तैयार हो। कुछ लोग इस मानसिकता के होते हैं कि उसको वही अच्छा लगता है, वो लोग बाहर नहीं आना चाहते हैं, तो उनको खींचकर बाहर लाने का अधिकार हमको नहीं है। ये भी हमने हमेशा याद रखना चाहिए। इसलिए आपने जो सवाल किया है कि वहां जाकर चैलेंज करना चाहिए, तो इसका मतलब एक ही है कि आपको इस क्षेत्र के काम की कल्पना नहीं है। बाबाओं को मानने वाले भक्तों की मानसिकता क्या होती है इसकी आपको कल्पना नहीं है। उस ढंग से काम करेंगे तो पहले तो आज तक गए अड़तीस सालों में मैंने एक भी कार्यकर्ता को मार नहीं खाने दिया, इस ढंग से काम चलाया और सक्सेसफुली चलाया। एक भी केस में आज तक हम असफल नहीं हुए। हमने जो बात की वो प्रूव नहीं हुई, ऐसा एक भी बार नहीं हुआ है। लेकिन आज के आधुनिक जमाने में कोई जाएगा, ऐसा चैलेंज करेगा, या फिर मैं जाकर उसको चैलेंज करूंगा और वो वहां जाकर तमाशा करूंगा, तो मारपीट के अलावा कुछ भी निष्पन्न नहीं होगा। और ये मारपीट करने से कोई सवाल हल नहीं होता है। इसलिए आज के ज़माने में आधुनिक टेक्निक्स का उपयोग कर सकते हैं। आपको इंटरेस्ट है ना, कोई बाबा सही में लोगों को ठग रहा है कि नहीं, तो आप मेरा कार्यकर्ता बन सकते हो ना। जाइए, चार पांच जगहों से मोबाइल फिट कीजिए, बहुत बारीकी से भक्त बनकर आठ दस दिन तक रिकॉर्डिंग कीजिए, आपको सभी प्रूफ्स मिल जाते हैं उसमें। पहले ये साधन उपलब्ध नहीं थे, आज आपके पास ये साधन उपलब्ध है।
वो लोगों को कैसे ठगता है, कहाँ बदमाशी करता है, अगर चमत्कार करता है तो कहाँ ठगी करता है, वो स्पॉट भी आपको उस रिकॉर्डिंग में मिल जाते हैं, वीडियो रिकॉर्डिंग। और आप भक्त बनकर, आजकल हर एक के पास में मोबाइल होता है, हर बाबा को मिलने को जाता है तब रिकॉर्ड करते रहता है। बाबा को भी अच्छा लगता है कि लोग मेरे साथ रिकॉर्ड कर रहे हैं, उसमें आप इन चीज़ों को पकड़ सकते हो। अगर वो बातें आपको समझ में नहीं आई तो मेरी टेक्निकल टीम आपको मदद करेगी। तो आप बात को समझिए। और उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है लोगों का प्रबोधन करना, बाबा एक्सपोज करना। ये केवल बीच में का एक लोगों में विश्वसनीयता बढ़ाने का माध्यम है, इसके अलावा उसको ज़्यादा महत्व नहीं है।